yeh hai chahatein की कहानी में आप देख रहे हैं कि जब से Venky आया है मिश्का की लाइफ में उसकी ज़िंदगी अजाब बन चुकी है। यानी कि मिश्का एक मिनट भी अपनी खुशी एंजॉय नहीं कर पाती क्योंकि उसकी हर एक खुशी को डिस्ट्रॉय करने के पीछे सिर्फ और सिर्फ Venky का ही हाथ है। यूं तो rudraksh को Venky की हरकतों पर काफ़ी पहले से ही शक हो चला था, लेकिन अब जैसे जैसे rudraksh मुस्तैदी से Venky के अतीत के राज के बारे में सब कुछ छानबीन कर रहा है, वैसे वैसे rudraksh के सामने Venky का पूरा प्लान, उसकी पूरी असलियत भी निकल कर सामने आ गई है। बहुत जल्द आपको शो में दिखाया जाएगा कि Venky अपनी हरकतों को छुपाने के लिए कुछ ऐसी बड़ी हरकत करने वाला है जिसका खामियाजा उसे भुगतना तो ज़रूर पड़ेगा, लेकिन उससे पहले Venky यहाँ पर Preesha की नज़रों में Hero बनकर साबित होने वाला है। दरअसल होगा कुछ यूं कि rudraksh यहाँ पर Venky को फुटेज दिखाने के लिए जाएगा जो उसने saransh के फ़ोन से कैप्चर की है और वो उसे दिखा करके उसे धमकाने की कोशिश करेगा कि अब वो प्रूफ के साथ जाएगा और Preesha और बाकी घर वालों को Venky का पूरा सच बताएगा कि Venky अब एकदम ठीक हो चुका है और उसे कोई भी दिमागी या फिर शारीरिक परेशानी नहीं है, वो नॉर्मल हो चुका है। और वही है जो सब Preesha की होने के बावजूद, rudraksh के होने के बावजूद भी मिश्का के साथ ये घिनौना खेल खेल रहा है। बस Venky को ये बात नहीं आएगी पसंद और वो rudraksh को तो कुछ कर नहीं सकता क्योंकि Preesha का हस्बैंड है, इसीलिए Venky चलेगा एक ऐसी चाल कि वो rudraksh को सीढ़ियों से उतरते वक्त जानबूझकर ऐसा धक्का देगा कि rudraksh के हाथ से उसका फ़ोन छूट जाएगा और फ़ोन छूटते वक्त rudraksh को भी लगने वाला होगा धक्का। Venky जैसे ही ये नोटिस करेगा कि rudraksh भी सीढ़ियों से गिरने वाला है, तभी वो उसे हाथ पकड़कर बचा लेगा और Preesha और बाकी घर वालों के सामने वो बतौर Hero ऐसे दिखाएगा कि जैसे rudraksh की जान बाल बाल Venky ने ही बचाई है। अब ऐसे में एक तरफ तो Preesha को rudraksh Venky का पूरा सच बताने और दिखाने जा रहा था और दूसरी तरफ Venky की साजिश के चलते एक तरफ तो Rudra का फ़ोन हो चुका है डिस्ट्रॉय और दूसरी तरफ rudraksh के सामने ही Venky बन चुका है Hero. अब ऐसे में Rudra भला कैसे बताएगा Preesha को उसका सच और कैसे करेगा खुद को सही और Venky को गलत प्रूफ, ये देखना होगा बेहद इंटरेस्टिंग। बहरहाल ऐसे ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।